नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सभी के सामने दोस्तों एक और क्लास, बेहतरीन क्लास आपके सामने लेके आए हैं। आज का जो टॉपिक रहेगा दोस्तों वो रहेगा मेले और त्योहार। मेले और त्योहार से जुड़े हुए जितने भी प्रश्न हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपके साथ डिस्कस करना चाहेंगे। लगभग लगभग सारे क्वेश्चन मैं इसमें सम्मिलित करना चाहूँगा, जिससे कि सारे एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। हाईकोर्ट LDC स्पेशल क्लास रहेगी वीडियो मेंस के लिए, फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड सभी के लिए दोस्तों बेहतरीन क्लास होने वाली है। पिछली हमने चित्रकला का टॉपिक कंप्लीट कर लिया था, हस्तकला का बहुत ही बेहतरीन क्लासें रही है, अगर आपने नहीं देखी जाके देख सकते हैं। डेली पीडीएफ दोस्तों आपको मिलती है हमारे Telegram चैनल पर, पीडीएफ भी मिलती है विद आंसर, आपको पीडीएफ भी मिलती है दोस्तों। <coughs> और सबसे बड़ी बात कि लाइक शेयर, जितने बच्चे क्लास को देख रहे हैं लाइक करें, शेयर जरूर करें, जिससे सभी साथी और जुड़ पाएँ। इतनी मेहनत और इतनी शिद्दत से आपके लिए क्लास लेके आते हैं, जिससे कि कहीं ना कहीं आपका प्रॉफिट हो जाए। एक प्रश्न भी यहाँ से अगर बनता है तो वो भी बहुत अच्छी बात होती है दोस्तों। और हमारी कोशिश होती है कि शत प्रतिशत पेपर के अंदर यहाँ से प्रश्न बने। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आज का, इसमें ज़्यादा कोई समझने वाली बात नहीं है, आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है, कि हिंदू पंचांग के अनुसार छोटी तीज का त्यौहार किस माह में मनाया जाता है? छोटी तीज का त्यौहार। <coughs> फटाफट आंसर दीजिएगा। कमेंट सेक्शन है, मैं बिल्कुल आपका चेक करता हूँ, कई बार कमेंट आते हैं, क्या सर आप हमारा कमेंट पढ़ते हैं कि नहीं? जी बिल्कुल, मैं आपका कमेंट है वो देखता हूँ कौन क्या उत्तर दे रहा है। तो फटाफट दोस्तों स्टार्ट कर दें, उत्तर बताएं। हिंदू पंचांग के अनुसार छोटी तीज का त्यौहार किस माह में मनाया जाता है? क्या उत्तर होगा इसका? इसका उत्तर दोस्तों श्रावण माह होगा। क्या होगा? श्रावण माह को दोस्तों छोटी तीज का त्यौहार है वो मनाया जाता है, आप सभी को पता है। <coughs> ठीक है, यानी श्रावणी तीज भी दोस्तों इसको बोलते हैं। छोटी तीज है ना, छोटी तीज को दोस्तों श्रावणी तीज भी हम बोलते हैं, श्रावणी तीज के नाम से भी दोस्तों जानते हैं। श्रावण शुक्ला तृतीया कब आती है? तो आपका उत्तर होगा कि एक मिनट में थोड़ा मार्कर चेंज कर लेता हूँ, मार्कर चेंज कर लेता हूँ कि छोटी तीज कब आती है। श्रावण को, इसको श्रावणी तीज तो बोलते बोलते हैं, क्या बोलते हैं? श्रावणी तीज इसको बोलते हैं। और कब आती है ये? श्रावण, श्रावण शुक्ला तृतीया को दोस्तों आती है। ठीक है, जो चीज बोल रहा हूं वो नोट करते जाना दोस्तों, बेहतरीन क्लास आपकी रहने वाली है। छोटी तीज अधिक प्रसिद्ध दोस्तों, आप सभी को पता है। ए, कहते हैं कि ग्रीष्म ऋतु के बाद अपने वाले त्योहारों की कड़ी का जो पहला त्योहार है वो छोटी तीज होती है। इसी प्रकार से एक कहावत भी प्रचलित है दोस्तों कि तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर, यानी तीज त्योहारों को लेकर आती है। तीज है यानी ये छोट <coughs> छोटी तीज है, ये त्योहारों को लेकर आती है, त्योहारों का आगमन होता है। <coughs> ठीक है, गले में थोड़ा सा दर्द है, हल्की जुकाम है, इसी वजह से बार बार खांसी आ रही है मेरे को। यानी तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर, अर्थात तीज त्योहारों को लेकर आती है जिनको गणगौर अपने साथ वापस लेकर जाती है। ठीक है, इस दिन तीज माता की है वो सवारी दोस्तों निकाली जाती है। अच्छा प्रश्न था छोटी तीज के रिलेटेड। अगला देखिए, कह रहा कि श्रावण सॉरी रणथंभौर प्रसिद्ध मेला आयोजित होता है। रणथंभौर है वो प्रसिद्ध मेला आयोजित होता है, इसका उत्तर क्या होगा बताओ दोस्तों, बताओ। <coughs> मैं देख रहा हूं सभी के आंसर। रणथंभौर का प्रसिद्ध मेला आयोजित होता है, कब होता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, क्या होगा इसका उत्तर दोस्तों? इसका अगर आंसर आप चाहते हैं तो इसका आंसर होगा भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को, चतुर्थी को दोस्तों आयोजित होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अगला जो प्रश्न है उत्तर दीजिए दोस्तों कि अजमेर जिले में कोड़ामार होली, अजमेर जिले में कोड़ामार होली खेली जाती है हेतु प्रसिद्ध जगह कौन सी है? भिनाय, किशनगढ़, नसीराबाद या कोई नहीं? अजमेर में कौन सी जगह पर कोड़ामार होली दोस्तों उत्सव है वो प्रसिद्ध है? <coughs> बताइए, बताओ दोस्तों, फटाफट आंसर दो इसका। अच्छा प्रश्न है आप सभी के लिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों भिनाय। क्या हो जाएगा? भिनाई वह स्थान है, वह जगह का नाम है जहां पर कोड़ा मार होली है उत्सव प्रसिद्ध है अजमेर का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है कि बाणगंगा मेला भरता है, कहाँ पर भरता है बाणगंगा मेला? बताओ, बाणगंगा मेला है वो कहाँ पर भरता है? क्या उत्तर होगा इसका? जिस प्रकार के प्रश्न मैं आपके सामने रख रहा हूँ ना, कुछ इसी प्रकार का ही पैटर्न रहने वाला है। इसमें ज़्यादा आपको छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी, ज़्यादा कोई डेप्थ में जाने आपसे नहीं पूछा जाएगा। और जो चीज़ होगी मैं आपके साथ अपने आप डिस्कस दोस्तों कर लूँगा। ठीक है, बताइए बाणगंगा मेला कहाँ भरता है? बैराठ में, केलवाड़ा में, मुकाम में या कहीं नहीं? इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा बैराठ के अंदर बाणगंगा मेला भरता है। तो बै से बाणगंगा, बै से बैराठ आप दोस्तों याद रखेंगे। महत्वपूर्ण, बहुत बार एग्जाम में दोस्तों आने वाला प्रश्न कि आदिवासियों का कुंभ कहलाता है, आदिवासियों का है वो कुंभ कहलाता है कौन सा? सबको पता है, डूंगरपुर, डूंगरपुर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ।
थोड़ा जूम कर लेता हूं। फूल डोल उत्सव मनाया जाता है, किसके द्वारा फूल डोल उत्सव दोस्तों मनाया जाता है? बताओ इसका क्या आंसर होगा। <coughs> बताइए दोस्तों, फूल डोल उत्सव मनाया जाता है, इसका उत्तर होगा राम स्नेही पंथ के लोगों द्वारा दोस्तों ये उत्सव मनाया जाता है। ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, एक और अच्छा क्वेश्चन आपके सामने है। गोटिया अंबा जी का मेला किस जिले में आयोजित होता है? गोटिया अंबा जी का मेला किस जिले में आयोजित होता है? क्या उत्तर होगा इसका, बताओ। <coughs> बताइए। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर बांसवाड़ा। क्या हो जाएगा? बांसवाड़ा के अंदर ये मेला भरता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला है धींगा गणगौर किस शहर में प्रसिद्ध है? धींगा गणगौर है वो किस शहर में दोस्तों प्रसिद्ध है, बताइए। आंसर बताइए फटाफट। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, अजमेर है, किशनगढ़ है, कोटा है, उदयपुर है। धींगा गणगौर जो किस शहर की प्रसिद्ध दोस्तों है? मैं देख पा रहा हूं आपके आंसर हैं वो क्या आ रहे हैं, बताइए। इसका उत्तर दोस्तों हो जाएगा आपका उदयपुर। क्या हो जाएगा? उदयपुर शहर में धींगा गणगौर उत्सव है वो प्रसिद्ध है। देखो मेले और त्योहार के अंदर सीधा सीधा इस प्रकार के, ज़्यादा आपको डेप्थ में जाना नहीं, इसीलिए मैं आपको कुछ चीज़ें एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। किस कुछ प्रश्न है उसमें करेंगे हम एक्सप्लेन आपके सामने। वीर तेजाजी पशु मेला आयोजित होता है। वीर तेजाजी पशु मेला है वो आयोजित होता है, बताइए। वीर तेजाजी का नाम सुनते ही आपका परबतसर होगा। कहाँ पर है? नागौर परबतसर में मेला आयोजित होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, और आपको एक बात और बता देता हूँ, अगर आप इतने क्वेश्चंस कर लेते हो और इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ते ना तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 99% आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। बहुत अच्छे प्रश्न मैंने इंक्लूड किए हैं। <clears throat> कह रहे कि राजस्थान में प्रसिद्ध पुष्कर मेला का आयोजन कब होता है? राजस्थान के अंदर पुष्कर मेला है उसका आयोजन है वो कब होता है? उत्तर बताइए फटाफट। <coughs> बताइए कब होता है दोस्तों? कार्तिक माह को होता है। कब होता है? कार्तिक को, ठीक है। कार्तिक का माह जब प्रारंभ होता है तब पुष्कर मेला आयोजित दोस्तों होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये एक प्रश्न, गधों का मेला कहाँ बढ़ता है? I think याद होगा सभी को, गधों का मेला <coughs> गधों का मेला कहाँ भरता है? तो आपका उत्तर है जयपुर के अंदर दोस्तों गधों का मेला भरा जाता है। ठीक, अगला है, अगला जो प्रश्न जो है, अगला है कि राजस्थान में रुणेचा मेले की विशेषता सुखी समाज के लिए आवश्यक है। अच्छा क्वेश्चन बहुत बार आता है, तो रामदेव जी से जुड़ी हुई बात है। बाबा बाबा रामदेव जैसलमेर के अंदर इनका है स्थान। सांप्रदायिक सद्भाव के लिए दोस्तों ये प्रसिद्ध है, सांप्रदायिक सद्भाव के लिए जाने जाते हैं। अगला घुड़ला त्योहार नाम आ रहा है और कल हमने इस पर डिस्कस भी किया था। होली के अवसर पर दोस्तों ये उत्सव होता है घुड़ला नृत्य। ये घुड़ला नृत्य हमने कल पढ़ा था ना। तो घुड़ला त्योहार कब मनाया जाता है बताओ? घुड़ला त्योहार है वो कब दोस्तों मनाया जाता है बताओ? <coughs> आज गले में दिक्कत है थोड़ी सी, इस वजह से बोल जितना ज़्यादा बोलूँ उतनी ज़्यादा खांसी आएगी मेरे को, लेकिन क्लास भी लेनी ज़रूरी है अपने को, कोई बात नहीं है, एडजस्ट करेंगे। तो बताओ राजस्थान में घुड़ला त्यौहार है कब मनाया जाता है? इसका उत्तर दोस्तों आपको रखना है चैत्र कृष्ण अष्टमी को। चैत्र कृष्ण अष्टमी को दोस्तों ये त्यौहार मनाया जाता है। ठीक, ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ दोस्तों। अगला जो प्रश्न आपके सामने आ रहा है बताइए, अक्षय तृतीया मनाई जाती है। अक्षय तृतीया मनाई जाती है, क्या होगा इसका उत्तर दोस्तों बताओ? अक्षय तृतीया बताइए। इसका उत्तर दोस्तों आपके सामने है, चार ऑप्शन है आपके सामने। तो अक्षय तृतीया है वो बैसाख शुक्ल तृतीया को दोस्तों बनाई जाती है। ठीक है, तृतीया, ठीक है, बैसाख शुक्ल तृतीया को दोस्तों मनाई जाती है। <coughs> ठीक है, अगला जो प्रश्न है, राजस्थान में कजली तीज मेला भरता है। राजस्थान के अंदर कजली तीज मेला भरता है, बताओ दोस्तों कहाँ भरता है कजली तीज मेला? क्या आंसर होगा इसका? बूंदी के अंदर। कहाँ पर भरता है दोस्तों? बूंदी के अंदर राजस्थान में कजली तीज मेला भरा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जल झूलनी एकादशी मनाई जाती है। जल झूलनी एकादशी मनाई जाती है, <clears throat> क्या उत्तर होगा इसका बताओ? कब मनाई जाती है? इसका आंसर भाद्रपद शुक्ल एकादशी, भाद्रपद शुक्ल एकादशी को मनाई जाती है। ठीक है, अगला है कि खेजड़ी के वृक्ष की पूजा किस पर्व पर की जाती है?
बताइए, खेजड़ी के वृक्ष की पूजा किस पर्व पर की जाती है? आपका उत्तर होगा दशहरे के ऊपर दोस्तों खेजड़ी वृक्ष की पूजा की जाती है। अगला है गुलाबी गणगौर। अच्छा क्वेश्चन है, गुलाबी गणगौर है कहाँ की प्रसिद्ध है? गुलाबी गणगौर दोस्तों आपकी नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है। कहाँ की है? नाथ द्वारा की दोस्तों प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित होता है? कौन सा मेला है वर्ष में दो बार आयोजित होता है? इसका उत्तर क्या होगा बताइए कमेंट सेक्शन में। इसका उत्तर होगा केला देवी का। अब केला देवी के बारे में कल हमने डिस्कस कर लिया था बहुत अच्छे से, है ना। लांगुरिया गीत प्रसिद्ध केला देवी करौली में, जो कि हनुमान जी का स्वरूप है, इसके बारे में हमने कल डिस्कस किया था। अगला क्वेश्चन है कि बादशाह का मेला कहाँ भरता है? <clears throat> बादशाह का मेला है वो कहाँ भरता है? दोस्तों बादशाह मेला है वो ब्यावर में भरता है। कहाँ भरता है? ब्यावर में। अगर आपके पास पाली ऑप्शन होता ना दोस्तों तो ये भी सही होता है, तो ये भी सही होता और ये भी, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में सिर्फ एक ही दे रखा है ब्यावर, तो दोस्तों आप ब्यावर सही करेंगे, ठीक है। ब्यावर का बादशाह मेला अधिक विख्यात है दोस्तों, पाले में बहता है, ठीक है। झांकियाँ निकलती है और इनके आगे बीरबल नाचता हुआ चलता है, ठीक है। और कोटा, कोटा के अंदर आपको पता ही है दशहरा मेला प्रसिद्ध है। ये आ गया, नाम ही आ गया कि दशहरा मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? कोटा का। कहाँ का प्रसिद्ध है भाई? कोटा का, <coughs> ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, रानी सती का मेला कहाँ भरता है? रानी सती का जो मेला है कहाँ भरता है? क्या उत्तर होगा भैया, कमेंट बताएं। रानी सती का मेला झुंझुनू में भरता है। कहाँ भरता है? झुंझुनू में। झुंझुनू में रानी सती के प्रसिद्ध मंदिर में प्रतिवर्ष, और कब भरता है दोस्तों? भाद्रपद मास को भरता है। भाद्रपद मास को दोस्तों त्योहार मनाया जाता है, ठीक है। अगला, नेवलों की पूजा की जाती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेवलों की पूजा कब होती है? नागपंचमी को, नीडरी नवमी की, ये दोनों सही है या दोनों ही गलत है? क्या उत्तर होगा? नेवलों की पूजा कब होती है? बहुत अच्छा प्रश्न है। नेवलों की पूजा दोस्तों नीडरी नवमी को होती है। कब होती है? नीडरी दोस्तों नवमी को होती है। नागपंचमी मत कर देना, लगभग लगभग इसमें नागपंचमी करके आते हैं सारे। और ये नीडरी नवमी कब आती है दोस्तों? ये नीडरी नवमी है, ये आपकी श्रावण कृष्ण पक्ष की नवमी को आती है। श्रावण कृष्ण पक्ष की नवमी को दोस्तों आती है। ठीक है, सर्पों के आक्रमण से बचने के लिए दोस्तों श्रावण कृष्ण नवमी को नेवलों की पूजा की जाती है, इसलिए इसे नीडरी नवमी दोस्तों कहते हैं। और जो नाग पंचमी है ना, ये पंचमी को आती है, ये श्रावण कृष्ण पंचमी को आती है और ये श्रावण कृष्ण पक्ष नवमी को आती है। वो नागों का त्योहार है, ये नेवलों का त्योहार है, दोनों अलग अलग है, ध्यान करना, ठीक है। और दोनों एक दूसरे के विरोधी है ये। अगला है, <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि किस दिन भारत के दिन भारत किस दिन भारत के दिन भारत के प्रसिद्ध तीर्थ अमरनाथ में बर्फ का एक शिवलिंग बनता है साल में एक बार? क्या रक्षाबंधन को या सत्य पूर्णिमा को या नारियल पूर्णिमा को? ये सभी सही हैं। अगर इसका उत्तर देखा जाए तो दोस्तों सारे ही होंगे। क्यों? क्योंकि ये जो ये जो बर्फ बनता है ना, ये बर्फानी शिवलिंग जो बनता है, ये रक्षाबंधन के दिन बनता है। और रक्षाबंधन का दूसरा नाम जो वो है सत्य पूर्णिमा, और एक और नाम भी है नारियल पूर्णिमा। यानी ये दोनों नाम जो उपनाम है ये रक्षाबंधन के ही हैं, ठीक है, रक्षाबंधन के दोस्तों हैं। श्रावण पूर्णिमा के दिन ये त्योहार आता है और इसे हम सत्य पूर्णिमा भी कहते हैं या नारियल पूर्णिमा भी इसको कहते हैं। तो तीनों ही बिल्कुल सही ऑप्शन होंगे, सभी सही है इसमें, तीनों एक ही चीज़ है, ठीक है। मैंने इसलिए ऑप्शन में कंफ्यूजन के लिए आपके सामने रखी हैं। अगला क्वेश्चन, कार्तिक माह के त्योहार बताओ भाई, क्या करवा चौथ है, क्या धनतेरस है? आप पढ़ो और बताओ मेरे को आंसर क्या होगा इसका आंसर। टाइम है आपके पास एक मिनट का। कार्तिक माह के त्योहार कौन कौन से हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? इस प्रकार का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसका उत्तर होगा आपका ये देवउठनी ग्यारस भी आती है कार्तिक माह में, करवा चौथ भी आती है, दीपावली भी कार्तिक माह में आती है और तुलसी एकादशी भी दोस्तों कार्तिक माह में आती है। तो सी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, नरहड़ के दरगाह का मेला भरता है। अब नरहड़ का जब नाम आता है ना तो मेरे हिसाब से आपका उत्तर सही हो जाना चाहिए, क्योंकि बहुत बार एग्जाम में ये प्रश्न दोस्तों आता है। नरहड़ के पीर कहाँ के प्रसिद्ध है दोस्तों? झुंझुनू। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? झुंझुनू ही हो जाएगा, नरहड़ के पीर, ठीक है। अगला प्रश्न है, गलिया कोट का उर्स लगता है। गलिया कोट का जो उर्स है, अब ये बताओ गलिया कोट का उर्स कहाँ लगता है भाई? बताइए, गलिया कोट का जो उर्स है वो कहाँ लगता है? ये डूंगरपुर होगा इसका उत्तर। क्या होगा दोस्तों? डूंगरपुर। यानी माही नदी के निकट दोस्तों गलियाकोट दोहरी बोहरों का प्रमुख तीर्थ स्थान है। प्रतिवर्ष दोस्तों यहाँ पर मेला आयोजित होता है, ठीक है।
अगला प्रश्न, अगला है गोगा नवमी का मेला भरता है, कहाँ भरता है? पहले तो गोगा मेड़ी में। गोगा मेड़ी कहाँ पे? नोहर में। नोहर कहाँ पे? हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, है ना। तो बताओ कब भरता है गोगा नवमी? अब इसका आंसर दोस्तों आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ, इस प्रश्न का आंसर कमेंट में आपको बताना है। वैसे आंसर की लिख रखी है नीचे देखो, ठीक है, आंसर की मैंने लिख दी है इसकी, और <coughs> वैसे आप बता भी सकते हो मुझको, लेकिन ये प्रश्न आपके लिए मैंने छोड़ दिया है, इसका पता होना चाहिए आपको। तो ये कुछ 28 क्वेश्चन हमने डिस्कस किए, 28 क्वेश्चन डिस्कस किए और बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे दोस्तों। इन प्रश्नों में ज़्यादा कुछ समझाने वाली बात नहीं थी, इसलिए मैंने ज़्यादा इसके अंदर कोई एक्सप्लेनेशन आपके सामने नहीं रखा दोस्तों। बाकी मैं सभी प्रश्नों में आपने देखा पिछली दो क्लास लिए काफ़ी बेहतरीन क्लासेस थी। अब आगे जितने भी टॉपिक्स आएंगे जिसमें समझाने की चीज़ होगी उसमें ज़रूर एक्सप्लेन किया जाएगा, लेकिन ये 28 क्वेश्चन है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रट लो इनको, कहीं ना कहीं एग्जाम में देखने को ज़रूर आपको मिल सकते हैं। तो कैसी रही क्लास कमेंट करके ज़रूर बताना है। पीडीएफ मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर, लाइक शेयर और सब्सक्राइब दोस्तों करते रहिएगा। मिलते हैं इसी उम्मीद के साथ। जय हिंद, जय भारत।